क्या आजम खान का खिलेश से मोभंग हो गया है क्या शिप्पाल यादव के खेमे में जाएंगे आजम खान अपने बयानों को लेकर हमेशा सुर्खियों में रहने वाले समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता आजम खान एक बार फिर से चर्चा के केंदर में हैं हालाकि इस पार उनकी चर्चा समाजवादी पार्टी छोड़ शिप्पाल यादव के जाने के कयासों को लेकर हो रही है आजम को लेकर जारी अठकलो को लेकर समाजवादी पार्टी में खलबली मच गई है दरसल सोचल मीडिया पर एक कोस्ट वाइरल हो रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि आजम खान जल्धी अखिलेश यादव का साथ छोड़ कर शिप्पाल यादव का हाथ थाम सकते हैं इस खबर के तेजी से फैलते ही यूपी के सियासी गल्यारों में अठकलों का दौर भी शुरू हो गया है इस बात के जानकारी मिलने के बाद समाजवाधी पार्टी में हड़कंत मच गया हाला कि समाजवाधी पार्टी नेताओं ने इस खबर को पूरी तरह से बेवनियाद कराड दिया है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस पोस्ट को जुहेर तुराबी नाम के एक ट्वीटर यूजर ने वाइरल की है 14 अक्टूबर को ट्वीटर पर इस पोस्ट में आजम खान, अखिलेश यादव और शुपाल यादव की तस्वीरे लगाई गई है हालांकि इसका पता लोगों को तब चला जब मेरट के एक यूवक ने इस ट्वीटर पोस्ट को वाटसेप पर वाइरल कर दिया मेरट का ये मामला देखते ही देखते सूबी की अन्य जिलो में भी पहुँच गया इसके बाद मेरट में स्पी के नेताओं को एफ आयार दर्ज करने के निदेश दिये गए केस दर्ज कराए जाने के बाद फिल हॉल पुलिस ने इस मामले की जौँच के अदेश दिये है उदर एसमी नेताओं की माने तो सोचल मीडिया के गलत इस्तेमाल कर पार्टी को बदनाम किया जा रहा है पार्टी नेताओं और कारेकरताओं का कहना है कि शिपाल बीजपे के इशारू पर राईशनी दिकर रहे हैं साथी आजम खान को बदनाम करने की साजिश रश्ची जा रही है इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट